कि यहां पर हम देखते हैं एनालोग लेक्ट्रोनिक्स सब्जेक्ट है बीटेक एलेक्टिकल सब्जेक्ट का नाम है एनालोग लेक्ट्रोनिक्स चैप्टर फस्ट है डायोड सर्कुट इसमें किस तरह किसी कुशन पूछे गए है जैसे लिए आउट्पूट वेफर्म ड्रॉ जैसे हमें इस तरह किसी वेफर्म दे दी है जैसे यह विब फॉर्म है यह क्या है 20 वॉल्ट यह भी 20 वॉल्ट है लेकर माइनस का है 20 वॉल्ट क्योंकि यह रेफ्रेंस पॉर्ण्ट है और यह ती रेस्पेक्ट टाइम और सर्कृट इस तरह किसे दिया हुआ है इस सर्कृट में हम इसको इन्पॉट करना है यानि कि 5 वॉल्ट माइनस प्लस और यहां पर लगाया गया डायोड और यहां पर लगाया गया रजिस्टेंस और यह हमें आउटपुट निकारना है यानि इसके आउटपुट पर हमें क्या मतलेगा जबकि इन्पुट पर हम इस वेफ़ॉर्म को अप्लाई करना है तो यहाँ पर हम देखें कि इसका आउटपुट हम भी बता करना है कि इसका आउटपुट क्या होगा तो यहां पर यह minus का है और यह waveform जब जोड़ेगी इसमें तो इसका मतलब क्या है इस figure में हम देखें तो input voltage हमारा यह है इस input voltage में हमें 5 voltage जोड़ना पड़ेगा यह less than आना चाहिए reference voltage से यानि कि जो reference voltage हमारा दे रखाया है उसे less than आना चाहिए जैसे कि यहां पर input प्लस पांच वल्ट यहां पर जुड़ जाएगा यह हमारा section जैसे जोड़ेगा इसमें तो किस तरीके से होगा आउट्पूट वेफर्म हमारे किस तरीके से आएगी जैसे यह हमारा reference point है आउट्पूट हमारे पास में यह है और वी आउट्पूट हमारे पास में यह है डायोड के अंदर लिएर रिलेशन होता है दोनों के बीच में तो यानि बीन वोट्पूट वाल्ट वड़ जाएगा आउट्पूट वाट्पूट वेफर्म हमारे पास में किस तरीके साहेगी यह पांच वॉल्ट जोड़के आगे जैसे हमारे पास में यह रेफरेंस वेफर्म में जो कि वीच वॉल्ट के लिए है अब इसमें अगर हम पांच वॉल्ट जोड़ देते हैं कि आउट्पूट वाल्टेज की वेफर्म इस तरीके से बढ़ जाएगी हैनि 20 की जगे 25 हो जाएगा इस तरीके से है कि भी छोड़ी इस तरीके से बढ़ जाएगी यह और यहांभी है जो कैसे प्लस में ही बढ़ेगी नेगेटिव में यहां पर कोई चैंज है आएगा नेगेटिब में सेम रहेगी नेगेटिब में यहां पर तो जैसे डायोड ओन होगा तो हमारे पास में कितना मिल रहा है 20 वल्ट यह और 5 वल्ट यह यह 25 वल्ट हो जागा यह पीक वैल्यू कितनी हो जागी 25 वल्ट ऑ-घर यह प्लस का होता है तो हमारे पास में अगर यह मान लेजिए कि यह इस तरीके सोचे होगे प्लस और माइनस तो यह हमें 15 वल्टी मिलता हूँ यह प्रियंप्ट मिलेगा हमती है कि और नेगेटिम मिले गा दूसरा question इस तरीके से दे रखा है कि हमें input waveform में वो इस तरीके से दी हुई जा यह नूसरा इन्पूट waveform में दी हुई जा यहां पर प्लस 5 बॉल्ट और माइनस 5 बॉल्ट यह वाला यह भी input है अगर इसको हम अप्लाई करते हैं इस सर्कुट पर जैसे कि यह सर्कुट हमें क्यापिशिटर गनेट कर दिया और यहां पर डायोड कर दिया और यहां पर बल्डेज हमने लगा दिया ट्वल्ड कि लाइक माइनन से तरह रहा कि अपना उसकी वेफर में इस तरह किस तरीक से मिलेंकि आउट्पूट वेफिर म rap यहां पर यह लगा ह्पिए सबसे पहले यह जोकेशिटर यहां पर लगा हुआ है यह टो पांच वट दिया हुआ है यह पलस का यांपर worlds कर दिया है तो यहां मैंस हो जाएगा यानि कि 3 वोल्ट तक के चार्ज होगा तो इसके बाद में आउटपूट जो आएगा हमारे पास में वह आउटपूट के आएगा कैपिस्टर का वॉल्टेज माइनस होके आउटपूट आएगा यानि कि कि आउटंकि बाद मتم कैपिस्टर का वॉल्टेज कितना है 3 कि हमारे पास में में आउटपूट कितना आ सकता है टर कि नेगटिव में हम देखें नेगटिव में क्या है जैसे कि यहाँ पर पहले से नेगटिव ओम किकतना हो जाएगा तो टोल कितना हो जाएगा जैसे हम माईनस पाज चार जातीन वर्ड तक कि तो ये क्या हो जाएगा माईनिमम बॉल्टेज ये तो मइकजीमम बॉल्टेज है इजे अजे लेगा वह आ जायेगा माईनस का पॉटümü- थो हमारे पास में आउटपूट उर्कम किस तरीके साएखी तुम और मिनिमं मोलских हमारे पास में यह तरीकिंडे निस तरहर घर्र statistics कि ठीड है इंपौट अ off इस तरीके से, तो यह दर रखाया, plus 10 volt, और यहाँ पर दर रखाया, minus 10 volt, अब इसको हमें इस सर्केट पर अप्लाई करना है, जैसे कि यहाँ पर एक resistance लगा दिया, एक अमने डायोड लगा दिया, यहाँ पर जो voltage लगाया है, plus 3 volt, यहने कि 3 volt की बेटरी लगा दिया, एक डायो और यहां पर लगा दिया 6V और हमें B output voltage बताना है कि B output voltage क्या होगा तो यहां पर हम देखें कि इस resistance को लगाने से क्या होगा इस circuit के अंदर क्या change आसकता है resistance को लगाने की वेश्ट है तो यहां पर जैसे ही हम यह बॉल्ट अप्लाई करते हैं 10V तो 10V अप्लाई करेंगे यहां पर क्या है 10V जब प्लस अप्लाई करेंगे जब प्लस अप्लाई करते हैं तो यह वाला डायोड काम करेगा यह वाला जब डायोड काम करेगा इसका मतलब क्या है कि जब तक 10V 6V तक रहेगा तब तक हमें कोई भी output नहीं मिलेगा 10W के बाद में हमें output मिलेगा तो बेफ़न किस तरी किस होगी जैसे इसी को बना देते हैं आगे बढ़ा कर इसे इसी को बढ़ा है तो कि यहाँ पर प्लस होगा उपर की साइड पहले प्लस प्लस होगा तो यह बाला डावट हमारा काम करेगा तो 6W तक तो यह काम नहीं करेगा तो यहाँ पर हमें 6W तक तो output इस तरी किसी मलेगा यहने कुछ भी हमें output नहीं मलेगा 6W यहाँ तक और फिर इसके बाद में जैसे कि यहाँ पर मान लेते हैं कि 6W हो जाता है यह तो यहाँ से हमें यह लेनी पड़ेगी reference point तो यहाँ तक फिर यहाँ से आगे जैसे कि यहाँ पर 7W तक हमें कोई output नहीं मलेगा यानि यह वाला output प्लेट हो जाएगा इस तरीके से फिर बाकी यहाँ पर आएंगे initial point तक जैसे कि यहाँ तक आए फिर नेगेटिम में हम जाएंगे जैसे कि यहाँ पर नेगेटिम में जाएंगे नेगेटिम में क्या है जब नेगेटिम होगा तो यह वाला डाइवट काम करेगा तो यहाँ पर नेगेटिम में जैसे जाएंगे तो तीन बॉल्ट से नीचे नहीं जाएगा यह कि नेयूट टो काम करता नहीं तो हम आउट पूट मिलेगा नहीं में यह और इसने इस अप्लाई में तीन बोल्ट से ज़यादा नहीं आएगा यहां पर आएगा वल्ट के लिए प्राइब कर एक तरहां पर दो शे जाएगा तो फिर नेगेतिव में पुरी सफ़ाई के अंदर कांप नहीं करेगा तो याँ पर यहां से दुबार इस तरीदे तो होगा ऑफिर हमें इस तरीखेस आउटपूट मुतेगा यहां पर क्या है थीन आउटपूट से यह आउटपूट श्टाक होगा सद्सक्राइट है इसी आउटपूट से अर्य और से वाट के बीच में सहर्ज मुलेगा ज valuable है यह इस नेगेट्टम एइस नेगेटिब के ऊपर होगा तब हम यह एपास में यह इस diode कावन कर शकते हैं कोकि 3 वाल्त करेगा ही करेगा तो इसके Reverses में 3 वोल्ट यह पर काम करेगा लाते के प्वाल्ट त्वाल्ट के बीच में कि इसके बाद में हम देखते हैं नैस्ट कुशन हमें एक सर्कृट कंसीडर करना है जो कि डायोड दिया हुआ है जिसके अंदर कंसीडर एक सर्कृट जिसमें डायोड दिया हुआ है डायोड के साथ में एक रजिस्टेंश दिया हुआ है और एक सिग्नल सोर्च दिया हुआ है जो कि सीरीज में दिया हुआ है यह सारी चीजे किसमें दिया हुआ है यानि कि एक स्टोच दिया हुआ है इस तरीके से एक डायोड दिया हुआ है और एक रजिस्टेंश दिया हुआ है इस तरीके का हमें एक सर्कृट कंसीडर करना है यह सर्कृट है अब इस सर्कृट के ल किसी जो रिलेसं है है डाइनेमिक और हम क्रांसफर क्राप्रेश्टीस में कहां कि बताना है है कैसे अपूर दूसरी इसकी डाइनमिक करेक्स्ट्रिस जास है तीसरा इसका बताणा है ट्रांसफर करेक्ष्ट्रिस अधर क्रेक्रकरिस्ट सबसे पहले सर्कुट के लिए हम देख लेते हैं कि सर्कुट की इस्टेटिक करिक्सिस क्या हो फिक्ति है जैसे सर्कुट क्या दिया हुआ है यह बी इन पुट दिया हुआ है सोड्स यह हमें डायोड दिया हुआ है और यह हमें रेजिस्टेंच दिया हुआ है अगर इसकी इस्टेटिक करिक्सिस बनाएंगे हम तो इस्टेटिक करिक्सिस में क्या होगा जैसे कि यह सोर्स लगा हुआ है जैसे कि यह सोर्स है बी एस तो यहां पर सोर्स करेंट फ्लो होगी आई तुम्हें आपके जो कि एक तरीके से सॉट के दरा दे आती हैं यह अजो मिन नौन लिनियर होंगी यहांनि आई की जो वेली होगी यहां पर यानि यहां पर जो i current flow होगी वो क्या होगी i s e की पावर bdy nvt यानि यह terminal voltage है bdy diode voltage है माइनस के बन यह इसकी स्टेटिक करेक्षिस होंगी इस सर्गेट के लिए क्योंकि i है यहां पर diode current है यह वाले जो current है i यह क्या है diode current यहां पर diode current और i s है यहां पर reverse wise saturation current है reverse wise saturation current और bd है यह voltage across diode है bd और bt है यह thermal voltage है और bt है यहां पर थर्मल बॉल्टेज थर्मल बॉल्टेज और यह एन लगा हुआ है इसकी वेर्यू वन से टू के बीच में होती है है और जो इस्टेक्टिक करेक्षिस है कांडरिजन के अंदर आंदर इन रिजन होती है लिजन होते हैं इसके कंडेन्जन रिजन कट आफ रीजन और ब्रेकडाउन रिजन तो यह स्टुटी करिक्सित के तीन रिजन और रिजन होंगे कंडेन्जन रिजन है डूसरा होता है कर्ट आफ रीजन कट आओफ रीजन और तीसरा होता है ब्रेकडाउन रीजन अब इसको सो कैसे किया जाता है जैसे कि यह स्टेटिक रेक्षिस को दिखाना हो आमें तो इस तरीके से दिखा जाएगा यहां पर जैसे डैवोड है कंडेक्षिन प्रिजन में जैसे कि इस्टाटिंग में बॉल्टेज हम बढ़ाते हैं तो ब्रेकडाउन बॉल्टेज तक तो यह बढ़ेगा नहीं व्लटेज शाफिर इसके बाद में हमें बढ़ता है यानि यहां पर यह बढ़एगा इस परिंट मुर्णी तक जहां से इता की ऑन नियूता वहां तक का यह बॉल्टेज है किलाएगा कठो विक अब है पर इससे आगे का रिजन है यह ब头 रेजन के कलाएंगा किन्डेकशं दिए ऑषंडेक्शन डिजन असको बीटी वह सकते हैं यानी टर्मीनल ब्रोतेज पो इसके बाद में, रिवर्स रिवर्स में भी यहां पर इसके अंदर यह बॉल्टेज स्मॉल अमाउंट में होता है, लेकिन रिवर्स ब्रेगडाउन शिखता हूं, जब बढ़ जाएगा, तो breakdown region न आगने के बाद में भी कंडेक्शन state में चला जाता है तो ये वाला section क्यल 실ंगी किलाएगा यहां तक का इन दोनों के बीच में ये केलाता है cutoff region cutoff region इस point से, इस point के बीच में cutoff region इधार वाला point connection region और ये वाला point है इस point से इधार वाला section यह कलाता है हमारा breakdown region breakdown region उसके बाद में देखते हैं हम dynamic crisis की जो भी circuit दिखा गया है उसकी dynamic crisis इस तरीके का हमारे पास में circuit है diode इसमें लगा हुआ है resistance इसमें लगा हुआ है diode, resistance, यह BS है इसकी हम dynamic crisis देखते है dynamic crisis तो dynamic crisis में क्या होगा तो जो curve बना जाता है जो diode के अंदर जो current flow हो रही है उसके बीच में curve बना जाता है और input voltage यानि BS के बीच में जो curve बना जाता है वो गलाता है dynamic crisis यानि ID and BS की बीच में जो करव बनेगा वो किलाएगा डायनमिक शिश आप दी डाइवूड जैसे ही इसमें अगर हम अप्लाई करते हैं के बीएल इस सर्कुट के अंदर जैसे के बीएल अप्लाई करेंगे तो जो बीडी की वैल्यू है डाइवूड के अक्रोस जो वोल्टेज वो क्या आएगा इसमें से इस वोल्टेज को गटा देंगे तो यहां पर जो वोल्टेज होगा बीडी वो आ जाएगा हमारे पास में डाइनमिक शिश के अंदर तो इस एक्वेशन को क्या करते हैं इस एक्वेशन को यूज करके हम डीसी लोड लाइन ड्रो कर सकते हैं सब्सक्राइब ग Yani लोड लाइन हम ड्रो कर सकते हैं जो अ कि इस टेटिक रिक्स पर बनी होती हे तक यानि इस्टीट करेक्सिस हम मानें गे 24 screaming टू इस के अ क्योंक्bucks न्लोड लाइन बनाते है तो लोड लाइन तरीके से बनेगी लोड लाइन यह हो जाता है हमारा बीयाइस तो यहां तक वाल्टीज बीयाइस हो जाएगा लोड लाइन इस तरीके से बनेगी यह लोड लाइन होगी और जो इस्टेटिक करवाएगा है यहां पर जो बॉल्टेज होगा जैसे कि आईडी करेंट की वेल्यू यहां पर होगी वो क्या होगी यहां से हम आईडी करेंट की वेल्यू निकालने हैं तो यह होगी बी इनपुट बाइड़ वाई रल यहां पर जो बॉल्टेज की वेल्यू होगी इस पॉइंट पर जो बॉल्टेज की वेल्यू होगी यहां तक का जो बॉल्टेज होगा और यहां तक का जो बॉल्टेज होगा वह बी इनपुट बॉल्टेज जिसे हम बी इस से भी डिनोट करते हैं और यह डायोड वल्टेज के लाएगा जो लोड लाइन जहां पर स्टेटिक कर्व को इंट्रसेट करती है इस पॉइंट पर इसे पॉइंट पर मालों इंट्रसेट कर रही है यह वाली तो यहां पर क्या होगा बी डी और बी एकी वेली उकल होगी यानि कि डायोड वॉल्टेज और अनोड वॉल्टेज यह दोनो इस पॉइंट पर जहां पर स्टेटिक कर्व इंट को इंट्रसेक्टर रहा डीसी लोड लाइन को यह वाली डीसी लोड लाइन है यह बरावर होते हैं, DC, Load, Line, इसी तरीके से यहाँ पर, Diode Current और Anode Current भी बरावर होंगे, तो यहाँ पर Anode Current है यह, यह भी बरावर होंगे, और यहाँ पर, B, S और B, Input भी बरावर होंगे, यानि कि Source Voltage, Unput Voltage भी बढ़ाए होंगे, जैसे Load Line, तो यहाँ पर B, S की Value हम देखें, जैसे कि Load Line को eगर Shift करके देखें, जैसे कि इस Point से हम Load Line को Shift कर देते हैं, जैनि यह Intersect Point S को थोड़ा से Shift कर देते हैं, जैसे ओपर कर दिया, या या पर नीचे Shift कर दिया, जैसे यहाँ पर नीचे Shift कर दिया, तो घुञा तो क्या होगा या फिर उपर सिट कर दिया तो क्या होगा तो यह जाएग कर गाँ तो यह फिर कर दिया तो क्या होगा को या रिपकाऊ नीच ese braucht देटें यह पर आज tips यह फिर को यहांपर बॉल्ट भी चेंज रजाएका जिसे कि यह पर निए सब्सक्राइब रहा है इस तरीके से यह कर पनेगा वापस दोबारा कि यह बनेगा डायनिक कर दो यह वाला सेक्ष्ण यह वाला फिक्स रहेगा और इस point पर यह बनेगा या इस से आगे जो shift हो जाएगा यहाँ पर बनेगा यह बना यह क्यलाएगा हमारा dynamic curve जो यहाँ से इस तरीके से जाएगा फिर इसको इस तरीके से intersect करेगा यह बना क्यलाएगा dynamic curve dynamic curve जैसे कि बहुत सारी value के लिए पीस की value के लिए हम ड्रोड लाइन ड्रो करते हैं तो उसी के according हमें id की value भी यहाँ पर अलग-अलग मिलेगी इसके लिए अलग मिलेगी यहाँ पर अलग मिलेगी आईटी की value यह वाली अलग मिलेगी तो जो curve बनाय जाता है diode current और input voltage को join करते हुगए diode current और input voltage को join करते हुगए यह उकल आता है dynamic curve तो dynamic curve किसके तरह बनाय वाता है diode current and input voltage जोगी source voltage है input voltage उसके बाद में देखते हैं तीसरा हम transfer करेंगे प्रांसफर करेक्टरेश्टेस्ट C-H-A-R-A-C-T-E-R-I-S-T-I-C-S transfer करेक्टेस्ट में क्या होगा जो कर्व होता है output voltage B output और input voltage Bs यानि B output और Bs के बीच में जो कर्व बनता है वो किलाता है हमारा transfer करेक्टरेस्ट तो B output की जो value होगी यहाँ पर B output की value क्या होगी ID into R होगी तो कि हमारे पास में यह circuit है Bs यह diode होता है और यह resistance होता है तो यहाँ पर हम output voltage नकालते हैं तो output voltage क्या होगा ID into R जो कि यह होगा इस वज़े से जो transfer कर्व है dynamic crust इसके same shape में आता है तो dynamic shape जिस तरीके से हैं यह हमारी उसी तरीके transfer कर्ष्टिस आता है इस तरीके से यह हमारा transfer कर्ष्टिस होगा transfer characteristics तो यहाँ पर हम देखें कि relation क्या है इनके बीच में transfer कर्ष्टिस और dynamic कर्ष्टिस की बीच में रीलेशन क्या है है वह मिरा मी करेक्षर्धीं थोड़ी सी खंव होती है लेकिन इसी Тरीके से फ्रेट होती है थोड़ी सी इस तरीके से वह शांड चैशा वह भी है झारे कहां सकत्फर कर साथ यहां पर और यहां पर इस तरीके से fool जाएंगे तो यहां परından की घौत сохран right लेकिन जब हम डाइनमिक पनाते हैं तो यहां पर बी ऐसी रहता है और यहां पर जो आता है वह आता है आई डी यानिकि ट्रेंड करेंट तो यह वाली हमारी करेंगे डाइनमिक करेंगे इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन है क्योंकि ट्रांसपर करेंगे वह आउटवूट वाल्टेज और इन्पॉर्ट सोर्स के बीच में ट्रॉ की जाती है जबकि जो डाइनमिक करेंगे इसकी इसकी यह जैसी होती है तो यह इन दोनों के बीच में रिलेशन होता है इसके बाद में हम देखते हैं कि एक सिलिकन डायोड है जो कि 0.4 बॉर्ट पर ऑप्रेट हो रहा है एक नुमेरिकल हम देखते हैं एक सिलिकन डायोड है जो कि 0.4 बॉर्ट पर ऑप्रेट हो रहा है तो हमें क्या करना है कैलकुलेट दी फेक्टर वाई विच दी करेंट विल भी मल्टिप्लाइड कैलकुलेट दी फेक्टर वाई विच दी करेंट विल भी मल्टिप्लाइड करेंट विल भी मल्टिप्लाइड वाईंदी टेंप्रेचर इंक्रीजड वाईंदी टेंप्रेचर इंक्रीज टेंप्रेचर हमने तो यहां पर हम देखें कि करेंट का फेक्टर क्या होगा जिसे मल्टिप्लाइड की जाए तो सबसे पहले टेंप्रेचर हम देख लेते हैं कि यह क्या दिया हुआ है तो डिग्री सेल्सेस को अगर केलविन में बदलना चालते हैं तो टेंप्रेचर बदलेगा जैसे 25 को केलविन बदलेंगे तो 25 प्लस के 273 हमें जोड़ना पड़ेगा तो यह हो जाएगा 298 केलविन इसी तरीके से तो यह तो क्या है फ़र्स्ट केस में है यह कि टेंप्रेचर नहीं है और टेंप्रेचर फाइनल ही क्या होगा है तो फाइनल टेंफिचर हम निकानने के लिए क्या करेंगे कि इसको मुल्टिप्लाइ करेंगे तो सिलिकन डावड़ जिरो पॉइंट टू पॉइंट तो केलिविन में टेंपरिशर आ गया हमारे पास में अब क्या करते हैं की इसको जैसे की तर्मिनल वॉल्टेज अगर हम निकालेंगे तो कैसे निकाल लेंगे के इंटव बीटी से निकलते हैं सब्सक्ताइ的時候 मैं वीकन फोऊंट क delivers होती है मारे पास में खेकी मेरी इसलिए ए पा पांवर मैंनस फाइव है घ्रीनिकला करेंगे तू 98 से पुनिकलाा करते हैं हमारे पास मुल्टिपेलए करसे हुए हुए थे 25 पांट 6 72a हम multiply करके देख लेते हैं क्योंकि एक जाम के अंदर क्यालकुलेटर अलाव होता है तो इससे हम multiply कर लेंगे तो यह 25.68 मिली वॉल्टी आता है पर दूसरी सिच्विशन हम देखते हैं दूसरा टेंपरेचर दिया हुआ है इसमें कि टू टेंपरेचर पर यानि दूसरी कंडिशन दी हुई है वह कितना 500 डिग्री चल्शियस तो 500 में हम क्यालवन में बदलेंगे 273 जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा शेकंड टेंपरेचर 423 के अकॉर्डिंग हम तर्मिनल वल्टेज निकालेंगे यानि बीटी निकालेंगे तो बीटी कैसे निकलेगा 8.62 इंटू 10 की पावर माइनस 5 इंटू 423 तो इससे हमारे पास में जो बॉल्टेज आएगा वो आजाएगा 36.46 मिली वल्ट अब दोनों हमारे पास में बॉल्टेज आ गए हैं इनिशल कंडिशन में और फाइनल कंडिशन में और हमारे पास मैं डाओड का व्ट आप दिया हुआ है जीरो पॉल्ट डी कुशन में दिया वाया है तो यह पूल्ट बॉल्टेज दिया हुआ है यानि इससे ज्याधा वाटेज होगा तभी डाओड काम करेगा कि वह हम देखो लेते हैं कि माले थिह अमारे पास में इनिशल टेंपरेचर मणलो यह था थे भी आあ इन्दर करेंड करनो रही है हमारे पास में आउटप्ट री lanzo हो रही है इस तरीके से यह माल लेते हैं है तो इसी के अकॉर्डिंग हम कल्कुलेट करेंगे इसको तो आई आउट्पूट जो टू की वेल्यू है कि वह कितने आएगे आई आउट्पूट है जो टू की कंडिशन में जो टेंपरेशर आ रहे है तो टेंपरेशर के अकॉर्डिंग निकालते हैं तो यह आ जाएगे 1.07 की पावर कि एटी कि इन्टो आई आउट्पूट जीरो वन यह आई आउट्पूट वन अब यहां पर हम देखें एटी एटी की वेलू क्या होगी एटी की वेलू होती है एक तरीके से 125 क्यों होती है तो यह एक एक है टैंपरेचर डिफ्रेंस है तो टैंपरेचर डिफ्रेंस है और यह जाएगा जाने कि 80 नहीं है यह टेंपरेचर चेंजिन टेंपरेचर है यह हम जब निकालते हैं आई आउटपूट टू आई आउटपूट वन तो कि इसको हम क्या करते हैं इसके नीचे ले लेंगे तो यह हो जाएगा का 1.07 की पावर चेंजन टेंपरेचर कितना है चेंजन टेंपरेचर है 125-25 तो जब इससे विल्यूट करते हैं तो यह आजाती है 4709.47 तो की चेंज इन टेंपरेचर की वेलियो हमने 125 निकाली है जबकि forward current है T1 के लिए I1 है और T2 के लिए I2 है तो उसके according हम current निकालते हैं forward current तो यहाँ पर forward current निकाले हम forward current जैसे कि I1 निकाले है T1 के लिए तो यह क्या होगी I01 E की पावर B divide by N VT की पावर minus 1 यह होगी इसी तरीके से I2 की जो वेलियो होगी वो इसी तरीके से होगी I2 equal to I02 E की पावर Vy N VT minus 1 इसे हम जब solve करते हैं N की value यहाँ पर सिलिकन दिया हुआ है तो N की value क्या होगी 2 होगी सिलिकन के लिए तो यह 2 रख देते हैं N की value 2 रख किने के बाद में जब इसको solve करेंगे हम तो I1 divided by I2 हाएगा हमारे पास में वो आ जाएगा यहाँ पर आ जाएगा यहाँ पर 25.68 और T2 पर आया है 36.46 तो यह हम रख देते हैं तो T1 पर 25.68 इंटू 10 की पावर 3 25.68 इंटू 10 की पावर माइनस 3 माइनस बना जाएगा इसी तरीके से नीचे आ जाएगा T2 पावर 0.4 डिवाइड वाई 36.46 इंटू 10 की पावर माइनस 3 माइनस 1 तो जैसे इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास में I1 डिवाइड वाई I2 की जो वेल्यू है वो आ जाएगी तोकि यह अभी हमने निकला था I2 डिवाइड वाई I01 तो इसको सॉल्व करेंगे तो यह बंड डिवाइड वाई 4709 हो जाएगा तो बंड डिवाइड वाई 4709 हो जाएगा और इसको हम सॉल्व करेंगे इन दोनों एक्वेशन को जो सॉल्व करते हैं तो आएगा 10.0386 फिर जब हम फाइनली सॉल्व करते हैं तो I2 डिवाइड वाई I1 क्या आएगा ऐओड वाई I1 एगा 469.14 तो यहाँ पर जो I2 है इसको किस से मल्टिपलाई करना पड़ेगा क्या है I1 से मल्टिपलाई करना पड़ेगा यानि 469.14 यह ही आंसर होगा तो यहाँ पर जब आप सॉल्व करते हैं तो calculator के मदद से आपको यह equation solve करके देख लेनी है, कि इसका answer यह 10.386 आ रहा है यह नहीं आ रहा है. Next question हम देखते हैं, कि what are the general crisis of diode clipper circuit? यह question 2016 ने पुछा गया है. कि what are the general characteristics of diode clipper circuit? of diode clipper circuit. तो कोई भी जो diode clipper circuit होता है, उसके अंदर at least कोई भी clipping circuit होगा, उसके अंदर two component होते हैं, पहला होता है एक ideal diode, और एक होता है resistance, यह यह रजिस्टर. यह दो component compulsory है, clipper circuit बनाने के लिए. और कई बार एक clipping level को fix करने के लिए, हम DC battery भी यहाँ पर लगा देते हैं. ताकि clipping level को fix कर सकते हैं. तो यह दो mandatory equipment हैं, और यह clipping level को fix करने के लिए, DC battery भी हम कई बार इसमें लगा देते हैं. diode है जब forward wise में होता है, तो close circuit की तरह काम करेगा, forward wise में, और open switch की तरह काम करेगा, जब reverse wise में होगा. तो reverse wise में होगा, तब यह open switch की तरह काम करेगा. तो जैसे हम, कोई भी, input waveform देते हैं, तो input waveform को different level पर, हम battery का voltage level चेंज करके, उसको clip कर सकते हैं. तब बाल्टरी के voltage level को चेंज करके, बैटरी लेवल के, बैटरी बाल्टेज लेवल को हम चेंज करके, input voltage को different level पर clip कर सकते हैं. या जो element connect किया गया, उनकी position को change करके, different different पर उसको clip कर सकते हैं. तो clipping है, diode की orientation पर depend करती है, कि diode किस तरीकिस लगा गया है, उसी तरीके से हम clipping करते हैं. जब भी हम clipping करते हैं. तो diode के, जैसे कि diode किस direction लगा हुआ है, उसी कि according जैसे कि positive wave clip करनी है, जैसे input wave हम इसतरीके की देते हैं. अब इसकी हमे positive wave clip करनी है, या negative wave clip करनी है, यह depend करता है कि diode किस तरीके से connected है. डायोड पॉजिटिव एपको क्लिप करने के लिए लगा हुआ है या फिर नेगेटिव एपको क्लिप करने के लिए लगा हुआ है उस चीज पर रहे डिपेंड करता है तो डायोड क्लिपर सरकेट है तो दो तरह के होते हैं पॉजिटिव एपको क्लिप करने के लिए पॉजि तो डा टेम सी वाइसे पॉज किलिप से नीच और श्रुचामि Katrina से उन्हें करें केया है साथ ट्रेक्रीमें हम देखें एक तो सिरीज में अपम बढ़ा जाता है यज़िसमें सब्सक्राइब करें गश्कानने वाइनहीं सब्सक्रें सब्सक्राइब कि रिजम कनेट की जाते हैं संत में क्या है संत कलीपर योट के पैलल होगी यह याओ means सब्सक्रा सब्सक्राइब आइडिल करेक्र्थिक्रिक्षिक सम्देखे आगे यह सब्सक्राइब करेक्षिक ही और इर तो इसे आइडल डायोड की करिश्टिस इस तरीके से होंगे जैसे यहां पर बॉल्टेज होगा यहां पर करेंट यहां पर जीरो फोर्वर्ड वाल्टेज ड्रॉप इसका मतलए आर की वेङ्जुट जीरो फोर्वर्ड वाल्टेज ड्रॉप इसका मतलए आर्की वेली 0 के बिल्कूल नहीं प bás Q इसी तरहीके से रिवर्स्ट के अंदर यह तो फोर्वड बास के अंदर है जीरो रिवर्स स्यूरेशन करेंट है किणी चाइए जीरोडर्यसे पारेशप्र ऑगी सब्धिसऺए होगी इंपायन्ये रिफ्र गया होगी है यू इस तो लेकिन ऐसा नहीं यहres disease अगरे Đिजह मैं कुछ्ष यह जिसकी है प्र्वड बाएज कि वांतीज हो तरी कि यह वीजी जेगा गया है जैसे की Silicon के लिए जो बॉल्टेज बील होता यह बॉइंट 7 वॉल्ट होता है पॉइंट 3 वॉल्ट अ जरिमेंन लिए लिए यह उता है जबकि reverse वीस मैं ऐसा किस नहीं होता है करेंट यहां पर मिली एंप्यर्म होगी है जो करेंट दी जाती है यहां पर मिली एंप्यर्म दी जाती है तो अगर बना है इस तरीके से बनेगी यहां तक हमें टर्मिनल वोल्टेज तक जो तो बीटी टर्मिनल वोल्टेज जा वहां तक हमें कोई आउट्पूट नहीं मिलेगा अई गली जिए परवर्वर्वर्वल्टेज तक कि अब यह ब्टी वोल्टेज के हैं सेलिकन के लिए और ग्रमेनिम के लिए परवश थरी वल्ट है तो यह हमें मिले हुआ यह जो वेल्यू है forward voltage forward resistance की जो वेल्यू है वो किसे निकालते हैं हम dby di से निकालेंगे यानि forward resistance की value होगी dby di इससे हम forward resistance की value निकालते हैं और यह वाली value current होगी तो यहाँ पर हम देखें ideal diode crisis है जिसके अंदर drop के अंदर discontinuity होती है वो होती है इस point पर यानि bt terminal पर करेंगे है जो है यह जो यह दो यह फो और डाओड के अंदर डिसकंटेशी होगी कॉनके अंदर हम कहते हैं जो यह पॉइंट दखाया है एक रेक के लाएगा यह आगए कि एस यह ऐते ब्रैक्ट से लिएम के लिए पॉइंट कि लना होता है यो है जर्मिनाम के लिए वौट और सिलीकन के के लिए पाइंट 7 वॉलट पॉएंट 6 वॉट हो फिए यह प्रत होता है कि और व्रेखवर्ट के लिए यह जीरो होता है तो इसको चुनिवर्ट रेट है रिवर्स बैस के लिए आल्मॉस्त जीरो गा हम देखते हैं इक डाइओड क्लीपिंग सरकेट इसका बनाते हैं तो डाइओड क्लीपिंग किस तरीके से बनेगा जैसे कि जो अई वी क्रेक्श्थिस्स है उर्सक्राइओड के अधर कि ने यह हमномनेक अधिया और इसके लिए बॉल्टरी बॉल्टेज हमने लगा दिया ताकि क्लिपिंग की लेवल को हम सेट कर सके प्लस और माइनस बी और इसके बाद में यहाँ पर हम लेंगे आउटपूट और यहाँ पर हम देंगे इनपूट जैसे की यहाँ पर हम कर बनाया है जैसे इस पर अगर हम कर बनाते हैं तो क्या होगा जैसे आई भी करेक्शिस हम बनाते हैं यहाँ पर जैसे यह हमारे पास में स्लोप आया है आई डायोड की करेशिस का इस लॉप है यह ब्रेक पॉइंट है मान लेते हैं यह वाला पॉइंट ब्रेक पॉइंट उसके बाद में स्लोप यहाँ पर चैंज हो जाएगा पॉइंट के बाद में और यहीं पर हम इन्पॉइंट के लिए इन्पॉइंगा यह पॉजिटिफ के लिए एंपॉइंगे तो ब्रैक पॉइंट के रेफ्रेंस लेते हुए है हम जैसे इंपूट देंगे तो वह इस तरीके साएगा इस तरीके से यह वाला पॉइंट यहां पर मेश करेगा है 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 तो जो इन्पूट वॉल्टेज है वह इस तरीके से दिया जाएगा टाइम के रेस्पेक्ट में इस तरीके से और यह नेगेटिव सेप के लिए होगा तो आउट पूट का लेवल है इसी के कोडिंग आएगा जैसे कि आउट पूट का बे फर्म यहां पर निकालेंगे तो वह इसी के कोडिंग आएगा अब यहां पर क्लीपिंग है वह क्लीपिंग यहीं से स्टार्ट हो जाएगी जैसे यह वाला पॉइंट है यह वाला सेक्षन यहां से क्लीपिंग स्टार्ट हो जाएगी यहां इस वाले सेक्षन से यह क्लीपिंग स्टार्ट हो गी तो बी आउट्पूट वोल्टेज यहां पर क्या होगा बी आउट्पूट वोल्टेज है वो होगा बी आउट्पूट वोल्टेज एंट्व आरेफ डिवैड वाई आरेफ प्लस आरेफ क्या है फोरवड वोल्टेज है यहां पर तो जैसे ही बी आउट्पूट वोल्टेज यहां पर क्लीपिंग सर्कुट किस तरीके से काम करेगा आउट्पूट क्लीपर सर्कुट वो हम देखते हैं अब यहां पर जो स्लोप है यह वाला स्लोप यह स्लोप आ रहा है और एफ डिवैड वाई यह आरेफ प्लस आरेफ की वज़े से यह वाला स्लोप यहां से आ रहा है ब्रेक पॉइंट तो यहां पर देखे हम डैोड यहां तक ओफ है इस पॉइंट तक दिदंफ है और इस परिंट के बाद में डायोडगोन होता है कि यहां पर शुक्रहें के बाद में इधर डायोड क्या है अओन हो रहा है और इससे जो वे खुंब है तो किस तरीके से आएगी इससे वे फोर मिsl तरीके से आएगी कि क्लिप यहां से ओना स्टाट हो जाएगा जैसे यहIONारा जाएगा जोकst वापस नीचे आ जाएगा मैं और नेगेटिव में पूरा जाएगा जोनी करिका दिया हुआ है यहां थकी भी जैसकिटाञा discourse है लेते हुए मुझे पूरा जाए गा है तो यहां पर जो बैलिए यहांपर यह वाली बैलुय प्लएट की वैलिए इसके का बंडिक है और है जो ब्रेकड़ vapor थोक्व अड–टैओ वारी फिलिस comics होता है यहांपकर व्हल फेलीए Ice सब्सक्राइब करें यह यह वाल्टेज का लेवल है यह वाला वी प्लस वी इंपूट का योग यहां पर होता है तो यह क्लिपिंग के लिए काम आता है कि अब देखते हैं यहां पर यह जो करशिश दिखाए गई है transmission करें इसकी इसमें पूंट है अब पर अगने स्थमने बढ़ाया है discontinuity के रेक्सपेक्ट में ब्रैक पॉइंट है यह बी प्लस इब इन्पोर्ट है यह पर अब ट्रमिनल वर्टेज को होगा यह वाल्ट आता ब्रैक प्लस कि और जो गामाघ्व नियंब के लिए जो father Сп deb ie और प्री के लिए फीड होताया लिए बाउंटकी और सेविन होता है वहहां तक ये वाल्टेज होगा बी-प्लस भी गउना तो ब्रेक पॉइंट क्या होगा जैसे कि बी इंपुट की बेल्यू जब तक इसे कम है जब तक बी इंपुट की बेल्यू इसे कम है तब तक डायोड रिवर्स वाइसम होगा और अफ कंडिशन होगा जैसे यह बी इंपुट की बढ़ती है तो डायोड ओन कंडिशन वह जाता इसके बाद में यहां पर क्लिप हो गया है आगे पूरा कंप्रीट नहीं गया है क्लिप हो गया है तो जैसे ही कि यहांपर सी अहियदो पने में हो खुका है का लगा है कि भाद आपर रूपोग तो इससे लोड नहीं होने कि वैसे यापर कोई वाद नहीं देखाएं गया तो कि रेस्टेंस लगा गया लेकिन यहां पर ब्यावर्ट की तरफ को लोड नहीं है तो इस विए से कोई ड्रॉप नहीं दिखा गया है रिश्टेंस में अगर यहां पर लोड होगा तो यह ब्रेक पॉइंट की राइट में हम देखें जैसे बी इंपूट की वैल्यू आने लग जाएगा यह नहीं इसमें चैन्ज आने लग जाएगा और इसकी वैसे बी इंपूट में चैंज होगा और यह आउट्पूट में इंक्रीमेंट सो करता है तो यहां पर हम देखें जैसे कि सब्सक्राइब ने यहां पर अपलाई किया है और सिगनल को कि यहां पर हमने ब्रेक पॉंट बना दिया कि इसकी वैजे से क्या होगा अआउट्पूट की पॉजिटिव हो रही है यहां पर क्योंकि जब resistance forward resistance है RF की value वो बहुत ज़्यदा कम होगी तो series resistance की value है यानि कि RF की value जब series resistance से बहुत ज़्यदा less होगी RF की value अगर series resistance से बहुत ज़्यदा less है ज़्यदा कम होती है इसकी वेसे क्या होगा कि positive output है वह limited हो जाएगा यहां पर हो जाएगा यानि कि यहां पर ख्लीप हो जाएगा कि तो यहां पर output है तब होगा जब positive peak है वो क्लीप हो जाएगी और B gamma reverse price के अंदर negligible होता है तो इस वैसे B voltage के comparison में B gamma है negligible हो जाता है इस case में B खुद है, यहां पर reference voltage की limitation का काम करता है उसके बाद में हम देखते हैं next next questions है क्लिपिंग का डिजिट्रांगरां मौट देखें के हैं क्लिपिंग काई साण जैसे कि यह क्लिपिंग है डिफरेंटीई गई जैसे किए अने दर क्लिपिंग दिखाई गई है तो आफिस फॉत पर यहाँ प्र क्लिपिंग इस तरी जाएगा नेगेटिभ में वह जाएगा तो इस तरीके से करिक्भ कर दिखा गई है अगर डिखरेंट डिफेरेंट बीड़ पर कुलैपिंग यहां पर दिन डिखाए को इसके बाद में हम देखेंगे अ लुम दिखन चीजзд लेवी रप्यक्याशाओ कर लेगां कि यक्याटीर अवीं अवीडके 2शP अर र्प लेखेन कि यक्याटी अ मिस अवीड़व कि pig यकश आंड़क कि यक्या त इस नदिदेज च्याट फिराःट कि यक्याट त वो गेवे डीसी आउटपूट वोल्टेज वह है 80 वोल्ट और डायोड का रजिस्टेंस हम भी नेगलेट करना है और फैंड करना है क्या क्या चीज़ फैंड करनी है यहापर DC load current if RL is 5000 ohm DC load current if RL is 5000 ohm efficiency of rectifier बताना है rectifier के efficiency क्या होगी efficiency of rectifier और तीसरा हमें बताना है peak current truce diode peak current truce diode यह भी हमें बताना है तो यहाँ पर हम देखें यह डेटा दिया हुआ है डेटा के अकोर्डिंग जब हम solve करते हैं तो सबसे पहले तो देखते हैं कि peak current through diode निकार नहीं है full wave rectifier के अंदर कि अंदर कि यह पुच्छन में नहीं दिया हुआ है कि center type है किस तरीके का है only full wave rectifier दिया हुआ है तो हम full wave rectifier कोशा भी बना देते हैं जैसे कि center type बना देते हैं कि यह हमने बना दिया center type कि यह diode है कि यह भी diode बना देते हैं तो यहां पर DC current दी हुई है तो इसकी वैसे जो current flow होगी diode की वैसे और load के अंदर जो current flow होगी यह RL है यहां पर first diode की वैसे DC current flow होगी और यहां पर total DC current flow होगी तो जैसे यहां पर दिया हुआ है DC voltage घखमऊज 10 दिया हुआ है यहांने DC load current क्या होगी हमारी DC output voltage अगर हमने жके 20 DC output voltage अगर हमने दिया हुआ है तो यहां पर load current क्या होगी DC load current DC load current थे बटेज्च वैसे ट्रेस्टेंस यानि 80 divided by resistance RL RL यहाँ पर दिया हुआ है कितना दिया हुआ है RL? 5000 दिया हुआ है तो 80 divided by 5000 करेंगे तो यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा डिवैड करेंगे तो यह आजाएगा 0.016 यानि कि यह 1.6 मिली एंपियर आजाएगा 1.6 मिली एंपियर उसके बाद हम देखते हैं कुशन क्या पुछा है DC करेंट तो आई गई हमारे पास में यह DC करेंट पुछी है DC लोड करेंट दूसरा पुछा है efficiency of rectifier तो rectifier के efficiency कैसे आएगी? rectifier efficiency का formula क्या होगा? rectifier efficiency तो rectifier efficiency निकारने के लिए हम क्या करेंगे? जैसे कि जो maximum efficiency होती है वो 81.2 होती है maximum efficiency जो full bridge rectifier होता है या full wave rectifier होता है उसकी और इसको divide कर देंगे हम 1 प्लस RF divided by RL RF divided by RL RF क्या है? forward resistance है into 100 तो जैसे हमारी efficiency आजाएगी तो diode का जो resistance है वो क्या दिया हुआ? 0 ohm ideal condition में DC दिया हुआ DC voltage 80 volt तो इसका मतलब क्या है? diode का ideal condition में resistance 0 होता है RF की value 0 होगी यहाँ पर RF की value 0 होने के वैसे 0 में अगर 5000 का बाग देते हैं RL की value 5 ताब जानता है तो 0 ही आएगा यहाँ पर 0 और यह बन रहेगा तो बनी रहे जाएगा यहाँ पर टोटल तो efficiency क्या हो जाएगी? RF की value अगर कुछ D होगी तभी efficiency चैंज होगी बाकी efficiency यहाँ पर 81.2% ही रहे जाएगी तो क्योंकि यह 0 हो जाएगा की peak current through diode क्या होगी? तो peak current through diode निकारनी है तो सबसे पहले हमें peak current diode की across निकारनी है यहाँ पर इस diode का across peak current निकारनी है तो हम क्या करेंगे? सबसे पहले जैसे की D1 diode जो उपर की side दिया हुआ है उससे माल लेते हैं कि यह DC load current है DC load current तो figure से हम देखेंगे DC load current है वो इसके equivalent है इसका मतलब ID1 DC है वो कितना आ जाएगा? 1.6 mA जो कि हमने यहाँ पर calculate किया है यहाँ पर जो calculate किया है IDC की value 1.6 mA यही D1 इस diode D1 की वाई से current आ जाएगी यहाँ पर जाएगा डायोड D2 की वाई से current आ रही है इसका मतलब full wave rectifier के अंदर IDC की जो value होती है full wave rectifier के अंदर वो होती है 0.636 into peak voltage इसका मतलब क्या है कि अगर हमें peak current ने काणनी है इसका मतलब IP की value ने काणनी है तो IP की value कैसे आएगी 0.63 यहाँ इसी डिवाइड वाई 0.636 आ जाएगा तो यहाँ जाएगा IDC डिवाइड वाई 0.636 यहाँ जाएगी IP यहाँ पीक value DC current की तो जैसी हम इसको solve करेंगे तो यहाँ जाएगी peak current की value 2.516 milliampere इस तरीके से इसको solve कर लेंगे बाकि जो next question है जो बाकि question है वो हम next video में देखेंगे कर देखेंगे